Hello everyone, EMT के last video में हमने divergence के बारे में पढ़ा था divergence क्या होता है उसका हमने एक formula भी देखा था divergence of any vector is equal to limit dv tends to 0 1 upon dv integration of a.da ठीक है, यानि कि क्या था ये, कि जब हमारा volume element बिल्कुल क्या हो infinitesimal small हो, तब इसके surface integral के, surface integral per unit area के बराबर होता है उसका divergence, आज हम divergence की value partition coordinate में find out करेंगे और देखेंगे कि इसके लिए हम क्या operator को use कर सकते हैं, numericals के लिए हम इसका एक formula निकालेंगे, ओके, तो सबसे पहले ये हमने मान लिया हमारे पास एक cuboid है, ओके, जिसकी sides, ये वाली side जो है, वो है dx, ये हो गई गई dy और ये हो गई dz, यानि कि length, breath और height क्या हो गई, dx, dy और dz, तो इसका जो volume हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, length into breath into height, तो क्या हो जाएगा, dx, dy, dz, ये इसके जो हमने rectangular piece लिया है, उसके volume की value हो जाएगी, अब हम मान लेते हैं, कि इस पूरे rectangular surface के एकदम बीचों बीच में, मान लीजी, ये आपका rectangle है, तो rectangle के बिलकुल बीचों बीच में, एक point है P, उस point P पर किसी vector A की value है, A, A vector, ओके, तो ये जो होगा, वो तीनो axis के respect में, अपने components में break हो जाएगा, तो x axis में इसका component हो गया, ax, ay, और z axis में हो गया, a, z, ये value है, बिलकुल बीचों बीच, P point पर A vector के components की value है, अब हमें निकालना है divergence, ओके, तो ये जो a.da है formula में, ये क्या है, flux है, है ना, इसी को ही हम क्या कहते है, flux कहते है, तो सबसे पहले हमें vector की value निकालने पड़ेगी, फिर उसका surface integral निकालना प देंगे, divide कर देंगे, तो हमें cartesian coordinates में इसकी value मिल जाएगी, तो सबसे पहला हमारा task जो है, वो है, इसके flux को find करना है, यानि a.da की value को find करना, तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, कि x axis की side में, ok, x axis की direction में, इस rectangle की 2 sides है, एक ये वाली side जो इस तरह से है, और दूसरी ये वाली side जो बिलकुल इसके सामने है, तो ये दोनो sides हो गई इसकी x axis की direction में, ok, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, कि इस वाली side पर क्या होता है, कौन सी side है, ये LMQR, ठीक है, at side LMQR, तो सबसे पहले हमें जो vector की value पता है, वो इस beach वाले point पर पता है, यानि ये जो dx distance है, उस के बिलकुल, बीचों बीच में पता है, लेकिन हमें value चाहिए बिलकुल इस point पर, ठीक है न, तो यहाँ से यहाँ तक की distance क्या हो गई, यहाँ से यहाँ तक की distance हो गई dx by 2, ठीक है न, यानि कि ये एक rectangle है, sorry, एक cuboid है, cuboid के बीच में एक point रखा है, वहाँ से उसके surface तक की distance क क्या हो जाएगी इसका आधा हो जाएगी dx upon 2 तो यह जो distance हो गई dx upon 2 पर मुझे किसकी value चाहिए इस vector की value चाहिए अब क्योंकि हम यहाँ से आगे motion कर रहे हैं तो vector की value में भी क्या आएगा change आएगा तो value of vector क्या हो जाएगी एक तो value of vector at initial point यानि आपका जो beach वाला point है plus change in value ठीक है change in a vector इसकी value में कितना हो रहा है change वो वाली चीज़ ओके ना तो सबसे पहले इसकी value हमें पता है x-axis की direction में इसकी value कितनी है ax अब इसकी value में change कितना हो रहा है यह हम कैसे निकालते हैं तो del a इसकी value में कितना change होगा तो इसको निकालने के लिए हम rate of change का formula यूज़ करते है rate of change is equal to change in value upon distance change in value upon distance और distance कितनी है dx by 2 तो इसकी value में change कितना होगा rate of change into distance अब rate of change क्या है rate of change हो जाएगी आपकी dx sorry dx यानि इसके component में distance के respect में कितना change हो रहा है तो इसकी value क्या हो जाएगी del ax upon del x ठीक है और into dx by 2 और यह किसकी value हो जाएगी change in the value of vector a rate of change into distance तो इस value को अगर हम यहाँ पर apply करेंगी तो हमें क्या मिलेगा plus del ax upon del x into dx by 2 तो यह हमें क्या मिल गई at surface LMQR यहाँ पर हमें a vector की क्या मिल गई value मिल गई अब हमें क्या निकालना है flux निकालना है तो flux क्या होता है a.da ठीक है flux क्या होता है हमारा a.da तो हमें इस चीज को जिस भी surface की हम बात कर रहे हैं उस surface के area से क्या करना पड़ेगा multiply करना पड़ेगा अब इस surface का area यह एक rectangular surface है इस cuboid में यह एक rectangular surface है तो इसका area क्या हो जाएगा length into breath okay sorry length into breath तो इसकी length क्या हो गई dy और breath क्या हो गई dz तो इसका जो area हो जाएगा वो क्या हो जाएगा area of this side is equal to length into breath यानि कि dy into dz तो इस a vector की value को हम क्या कर लेंगे इसके area से multiply कर लेंगे तो हमें flux की value मिलेगी ax plus del ax upon del x dx by 2 into dy dz ठीक है तो ये हमें value मिली surface lmqr के लिए लेकिन x axis पर मैंने आपको starting में बताया कि हमारे पास दो surface है एक ये वाली surface और एक ये वाली surface तो इस surface का क्या नाम है ktsn इस surface का क्या नाम है ktsn तो यहां से इस p point से इसके distance क्या हो गई अगर ये distance dx by 2 है और अगर हम उसके उल्टे में चल रहे हैं तो ये distance क्या हो जाएगी minus dx by 2 अगर मैं इसको क्या मानलू origin point मानलू then this distance will be dx upon 2 तो सबसे पहले हम a vector की value निकालेंगे हमने a vector की value निकालना सीखा है ना सबसे पहले vector की value at point p plus rate of change and then distance तो इस तरह से at side ktsn तो ktsn side पर इसकी value क्या हो जाएगी vector की value हो जाएगी ax plus rate of change of vector into distance अब यहाँ पर हमारी distance कितनी है negative dx by 2 तो इसकी value हमें मिलेगी ax minus del ax upon del x into dx by 2 और इसी side पर flux की value क्या हो जाएगी हमें इसको इसके area से क्या करना पड़ेगा multiply तो यहाँ पर इस side का भी area क्या हो जाएगा dy into dz तो इसको हम क्या कर लेंगे dy dz से क्या कर लेंगे multiply इसको हम phi 1 नाम दे देते हैं इसको phi 2 दे देते हैं तो इसकी value क्या बनेगी ax minus del ax upon del x into dx by 2 into dy dz यह क्या हो जाएगी flux की value अब flux होता क्या है total emerging field lines बाहर आने वाली total field lines का number जो होता है वो flux होता है अब x axis के direction में emerging out flux की value क्या होगी यहाँ से तो flux अंदर आएगा और यहाँ से flux बाहर जाएगा तो net flux की value क्या हो जाएगी emerging out होने वाले बाहर आने वाले flux में से जो flux opposite direction में अंदर की तरफ आ रहा है उसकी value को हम क्या कर देंगे minus कर देंगे ओके तो हमें total flux की value मिल जाएगी flux emerging out of x axis हो जाएगा 5 1 minus 5 2 यानि की बाहर निकलने वाले flux में से अंदर enter होने वाले flux को हम minus कर देंगे तो हमें इसकी net value मिल जाएगी तो यहाँ पर हम 5 1 और 5 2 की values को apply कर देते हैं 5 1 की value हमने निकाली है ax plus dell ax upon dell x dx by 2 dy dz और 5 2 की value हमने निकाली है सेम चीज है सिर्फ उसके आगे dell ax upon dell x के आगे क्या लगाया हमने minus का symbol लगाया तो इन दोनों को हम apply कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा ax plus this into dy dz minus ax minus this into dy dz तो हम यह देख सकते कि dy dz तो दोनों में से क्या आजाएगा common आजाएगा तो जो भी हमारी value बचेगी उससे हम क्या ले ले लेते हैं dy dz को common ले लेते हैं अब हम solve करेंगे अगर तो यहाँ पर यह जो ax है वो positive है और यह जब bracket open होगा तो यह वाला dx क्या है negative तो यह दोनों आपस में क्या हो जाएगे cancel out हो जाएगे अब हमारे पस बचा क्या यह वाली value और minus minus plus होकर के यह वाली value यह दोनों सेम चीज़े हैं del ax upon dx into dx by 2 del ax upon del x into dx by 2 यह दोनों ही चीज़े क्या है same है बिलकुल और दोनों add हो जाएगी तो इसका क्या हो जाएगा twice हो जाएगा two times है ना तो हमें मिलेगा two into del ax upon del x into dx by 2 अब यहाँ इस two से two cancel हो जाएगा तो हमें मिलेगा यह किसकी value है flux emerging out of x direction तो हमें मिलेगा del ax upon del x into dx dy dz ओके और अभी हमने थोड़ी तर पहले देखा था यह जो dx dy dz है वो किसकी value है volume की value है तो इसको हम replace कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा del ax upon del x into v इसका जो volume होगा वो क्या हो जाएगा v यह हमें किसकी value मिली phi की या फिर हम बोल सकते हैं a.da का x component इसी तरह से phi y की value हो जाएगी सेम चीज़ अगर हम y direction में solve करेंगे तो dy की value मिलेगी d ay del ay upon del y into v इसी तरह से phi z की value मिलेगी del az upon del z into v तो अगर हमें total flux निकालना है या फिर total a.da की value निकालनी है तो हम इन तीनों को क्या कर देंगे add कर देंगे add करने पर तीनों में से volume जो होगा वो common आ जाएगा इसे हम अपनी equation number one बना लेंगे अब हम देखेंगे कि इसकी value हम क्या निकाल सकते हैं तो हमने last कुछ videos में del operator की value को निकाला था del operator होता है i cap del upon del x plus j cap del upon del y plus k cap del upon del z तो अगर मैं इस del operator को किसी एक vector से dot product करूँ है ना इस del operator का मैं किसी vector की साथ क्या करूँ dot product निकालू तो मुझे क्या मिलेगा i del upon del x plus j cap del upon del y plus k cap del upon del z और a vector की value क्या हो जाएगी i cap ax plus j cap ay plus k cap az तो जब हम dot product निकालते हैं तो i cap into i cap i cap dot i cap 1 हो जाता है j cap j cap भी 1 हो जाता है k cap k cap भी 1 हो जाता है तो इसके साथ हमें ax मिलेगा del ax upon del x plus इसके साथ हमें ay मिलेगा del ay upon del y और इसके साथ हमें az मिलेगा del az upon del z जो कि किसके बराबर है del dot a के बराबर है तो यही value तो exactly हमें चाहिए थी तो इसकी value हमें मिली del dot a तो इसको हम replace कर देंगे तो इससे हमें मिलेगा integration of a.da या फिर बोल सकते हैं इसका flux will be equal to del.a del और a का क्या मिलेगा dot product into dv अब हमने divergence का formula क्या पढ़ा था divergence का formula हमने पढ़ा था divergence of a is equal to limit dv tends to 0 1 upon dv into a.da तो इस चीज़ की value को हमने क्या कर लिया है calculate कर लिया अब हम क्या करेंगे इसकी value हमें ये मिली है इसको यह apply कर लेंगे तो हमें मिलेगा limit dv tends to 0 1 upon dv del.a into dv dv से dv क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा तो हमें divergence की value मिलेगी divergence of a is equal to del.a यानि अगर हमें किसी चीज़ का divergence निकालना हो तो हमें उस vector को ये जो del operator होता है इस del operator से उसका क्या निकालना पड़ेगा dot product निकालना पड़ेगा तो हमें उसका क्या मिल जाएगा divergence मिल जाएगा अब हमारा next topic है gauss divergence theorem जो gauss divergence theorem होती है वो surface integral को volume integral में या volume integral को surface integral में change करने के लिए use होती है तो gauss theorem को सबसे पहले हम derive कर लेंगे और फिर देखेंगे कि इसका statement क्या होता है तो सबसे पहले हम लेते हैं surface integral यानि की a dot da ये क्या है हमारा किसी भी vector का surface integral तो अगर हम जो भी हमारा volume है या जो भी हमारे पास जैसे हमने इस case में cuboid लिया था तो उस cuboid के volume और उसके surface area को हम क्या करें छोटे छोटे parts में divide कर ले ठीक है न components में divide कर ले तो जो total surface integral होगा वो summation of all component होगा है न यानि कि जो a dot da है उसके सबका क्या हो जाएगा summation हो जाएगा ठीक है अब हमने इसकी value निकाल ली थी a dot da जो होता है उसकी value हमने क्या निकाली थी del dot a into dv ठीक है तो इसके equal में मैं ये चीज रख सकती हूँ तो यहाँ पर मुझे इसके equal में क्या मिलेगा summation of surface integral a dot da will be equal to will be equal to del dot ai okay del dot ai into dv और इसका भी क्या हो जाएगा summation हो जाएगा ठीक है del dot ai into dv इसका भी क्या हो जाएगा summation यानि ये इसके बराबर हो जाएगा ये सिर्फ हमने value apply की है अब अगर dv tends to 0 हो ये जो हमने infinite decimal volume लिया है ये बहुत ही छोटा हो जो अल-5 आयतन लिया है वो बहुत छोटा हो तो ये जो summation होता है वो किसमें change हो जाता है integration में तो इससे हमें value मिलेगी integration of del dot a into dv यानि हमने शुरुआत की थी इस चीज से surface integral of a dot d जो कि किसके बराबर हो जाएगा integration of del dot a into dv यही हमारी Gauss theorem का statement है जो कि अगर आपको किसी vector का surface integral पता है उसको volume integral में change करना हो तो हम उस vector का क्या कर लेते हैं del operator के साथ dot product निकाल लेते हैं और अगर हमें volume integral पता हो तो हम इसी तरह से इसको surface integral में भी change कर सकते हैं यह है हमारी Gauss theorem इसका statement है कि किसी भी closed surface के लिए किसी भी closed surface के लिए उसका जो उस surface पर उस vector का जो surface integral होता है वो उसके divergence के volume integral के क्या होता है बराबर होता है यह हमारा statement है Gauss theorem का I hope you understand यह हमारा बस्यार के सोग्दिक भी स्थेखेरा आस्यार के er जाते हूं